सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में। तो महाशिवरात्रि कब है, 8 या 9 मार्च। महाशिवरात्रि की सही तारीख क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, क्या तरीका होगा पूजा की सामग्री का, पूजा की विधि का, हर कुछ जानेंगे। आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो बेहद खास है। और महाशिवरात्रि किस दिन मनाई जाएगी, व्रत कैसे करना है, व्रत का पारण किस दिन करना है, ये सारी डिटेल आपको बताएंगे। बस आप अंत तक बने रहिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, बम बम भोले कॉमेंट में जरूर लिखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, महाशिवरात्रि हिंदू धर्म का एक प्रमुख त्यौहार है। मान्यताओं के अनुसार इस दिन शिवजी और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ मां पार्वती के विशेष रूप से पूजा होती है। साथ ही कहा जाता है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ पृथ्वी पर मौजूद सभी शिवलिंग में विराजमान होते हैं। ऐसे में महाशिवरात्रि के दिन की गई शिव की उपासना से कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है। इस दिन भोलेनाथ के भक्त मंदिरों में शिवलिंग का अभिषेक करते हैं। वहीं कुछ लोग इस दिन उपवास भी रखते हैं। हालांकि इस साल महाशिवरात्रि व्रत की तिथि को लेकर लोगों के मन में संशय की स्थिति है कि हम 8 को मनाएं या 9 को मनाएं। तो आइए हम आपको पूरी डिटेल और जानकारी दे देते हैं। दरअसल महाशिवरात्रि 2024 की सही तिथि क्या है, इसे आप नोट कर लीजिए। पंचांग के अनुसार फागुन महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि की शुरुआत 8 मार्च रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर होगी। इस तिथि का समापन अगले दिन 9 मार्च शाम छह बजकर सत्रह मिनट पर होगा। और महाशिवरात्रि व्रत के दिन भगवान शिव की उपासना निशिता काल में की जाती है, इसलिए महाशिवरात्रि का इस साल 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। यानी कि आप ध्यान से समझ लीजिए कि पूरा जो व्रत है वो निशिता काल में होता है, इसलिए आप ये ना समझिए कि मुहूर्त रात में लग रहा है तो हम 9 मार्च को मनाएंगे, ऐसा नहीं है। 8 मार्च को शुक्रवार के दिन ही महाशिवरात्रि रखी जाएगी और 4 प्रहर की पूजा होगी। तो शिवरात्रि 2024 में जो पूजा का मुहूर्त है उसे फटाफट नोट कर लीजिए। 8 मार्च को महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की उपासना जो है और पूजा जो है वो शाम के समय छह बज के पच्चीस मिनट से लेकर नौ बज के अट्ठाईस मिनट तक होगी। इसके अलावा 4 प्रहर का मुहूर्त भी इस प्रकार है, आप इसको चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप नोट कर लें। जी हाँ, 4 प्रहर में जो पूजा होगी, रात के पहले प्रहर की पूजा साढ़े छह बजे से होगी साढ़े नौ बजे तक। वही दूसरे प्रहर की पूजा साढ़े नौ बजे से 9 मार्च को बारह बज के इकतीस मिनट तक होगी। वही रात में तीसरे प्रहर की पूजा रात में बारह बज के इकतीस मिनट से तीन बज के चौंतीस मिनट सुबह तक होगी और चौथे प्रहर की पूजा साढ़े तीन बजे से सुबह साढ़े छह बजे तक रहेगी। यही कारण है कि आपको जो 4 प्रहर है इसमें ही पूजा करनी होगी। बहुत सारे लोग चारों प्रहर की पूजा करते हैं महाशिवरात्रि में, इसलिए आपको डिटेल दी जा रही है। निश्चिता काल में जो मुहूर्त है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। व्रत अगर आप रखते हैं तो व्रत का पारण आप अगले दिन 9 मार्च को करेंगे तो सुबह साढ़े छह बजे से लेकर दोपहर साढ़े तीन बजे तक आप कभी भी व्रत का पारण कर सकते हैं। 8 मार्च को नहीं, 9 मार्च को व्रत का पारण करना होगा। अच्छा, महाशिवरात्रि में पूजा आप कैसे करेंगे, इसकी विधि क्या है, इसे फटाफट नोट कर लीजिए। बेहद आसान तरीका आपको बता रहे हैं। 8 मार्च को महाशिवरात्रि के दिन सबसे पहले आप प्रातःकाल उठिएगा, स्नान करिएगा, पूरी श्रद्धा के साथ शिव जी के आगे व्रत का संकल्प लीजिएगा। फिर शुभ मुहूर्त में पूजा प्रारंभ करिएगा। सबसे पहले भगवान शंकर को पंचामृत से स्नान कराइए, फिर केसर से मिश्रित जल चढ़ाइए और पूरी रात के लिए दीपक जलाए रखिए। इसके अलावा चंदन का तिलक आप लगा सकते हैं। बेलपत्र, भांग, धतूरा भोलेनाथ का सबसे पसंदीदा चढ़ावा है। 3 बेलपत्र, भांग, धतूरा, जायफल, कमल गट्टे, फल, मिष्ठान, मीठा पान, इत्र और दक्षिणा चढ़ाइएगा।
आखिर में खीर का भोग लगाकर सबको प्रसाद बांटिएगा। बेहद आसान तरीका है, ऐसे ही पूजा करनी है। सामग्री आपको इसमें ही बता दिए हैं। I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। महाशिवरात्रि 8 मार्च को रहेगा। आपको मुहूर्त चारों प्रहर का बता दिया गया है, तरीका बता दिया गया है। इसी तरीके से आपको पूजा करनी है। भगवान भोलेनाथ आपके व्रत का, आपकी पूजा का आशीर्वाद आपको दे। मिलते हैं नई जानकारी में। वीडियो को लाइक करके जाइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।